हेलो एन वेल्कम गाई स्वागत आपका फेंटासी डीसन चैलेंजर में तो आज के इस वीडियो में हम लोग ओडिसा क्रिकेट ट्लिक टीट्वेंटी की बात करेंगे जो की मैच होगा या पर ओडिसा जगवार और ओडिसा पुमास के बिच में तो चलिए दोनों इटीम के प वीडियो में तो चलिए बिना किसी देरी वीडियो को स्टार कर लेते हैं तो बात करें इस मैच के इससे पहले चोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी कि यूटूब चैनल को आपने सबस्क्राइब कर लेना है क्योंकि ये पुरी टूर्णा में हम लोग इसी यूटूब चैनल के पर cover करेंगे इसके साथ साथ यहां से आपको Asia Woman T20 के वीडियोस मिलेंगे साथी में यहां पर आपको अजमन T10, बुखातिर T20 और भी कई सारी टूड़ा में चल रहे हैं सारे अच्छे मैचिस के वीडियो आपको इसी YouTube चैनल के उपर मिलने वाले हैं यूटूब चैनल को सबसे पहले आपको सबस्क्राइब करना है साथी में टेलिग्राम चैनल से भी जूड़ जाएगा क्योंकि इस मैच की और आगे भी आनी वाली चीति मैचिस रहेगी सारे अच्छे मैचिस की कि फाइनल अपडेट फाइनल मेरी आपको टेलिग्राम चैनल की तेलिग्राम की आटेच के हुआ है Öर आप लग को फिस thing से जाके मेरी सिनल को डोइन कर लेना है बात कर देंकर आद कर श्र है एवन 180 पहली मेच के अंदर बने थे तो इसके आसपास बन सकता है अराउंड 140 के आसपास स्कोर बनता वन अचर आएगा चेजिंग में आपर अभी दखके टूनामेंट के आकड़े एक्वली है तो टॉस इतना कुछ शाहे जादा मेने रखे ना लेकिन सबसे पहले बात करते है ODJ मतलब OD सा जैगवार की जो की लास मैच अपनी हार के आ रही है उपनिंग की बात करू तो आसिस परीजा के साथ यापर स्रेयस बालदवाज ने उपनिंग करवाया आसिस परीजा ने लास मैच के नदर सिफ सात रंग बना पाई और ओरोल 35 मैच के नदर करीबन 29 के अवरे से 640 रहन है बरोसे लाइक प्लियर है आपर राइट हैंडर बेटिंग के साथ सात राइतम मीडिया पास गेन बाजी भी करवा सकता है अलाकि ओस वो जादा तर करवाते हैं लेकिन बेटिंग से आपको टिक टाक पॉइंट्स दे सकता है बरोसा कर सकते हो स्रियांस बालदवाज की बात करते है तो कि तीन मैच के रेकोर्ट मिले जापर ठाउन रंग किये करीबन 20 के अवरेट से लास मैच की बात करूँ तो वो जीरो पी आउट हो गए और ओस वगेरा करवाई नहीं बाकि इन्होंने इस से पहले तीन मैच के अंदर चार ओस की गेन बाजी करवाई हुई है तो बरोसा करना चाहो तो कर सकते हो सुभांकर विश्वास की जो की विकेट की पर बल्ले बाज है लास मैच करना 35 रं किये ओरल 49 मैच करना करीबन 18 के अवरेश से याँ पर 599 रं है बरोसा डेफिनेटली कर सकते है इस प्लेयर के उपर यह भी आपको राइट रेट बेटिंग के साथ साथ लेक ब्रेक गेन बाजी भी करवाते हो दिखेंगे लेकिन यह तो ज़्यादा तर ओरस करवाते हैं 49 मैच करना सिर्फ दो ओरस की गेन बाजी करवाई है उससाब से आप लोग देख सकते है बाकि गोविन पोड़ार की बात करते हैं जो कि एस प्लेयर के साथ कैप्टन और वाइस कप्टन सिप की चोईस रहेंगी तगड़ा मानता है आपर 20 मैच के अंदर करीबन 21 के अवरेस से 754 रन है करीबन 22 के अवरेस से 808 विकेड भी है डेफिनेटली लेके जाएगा यह यह विकेट टेकर गेन बाजे लेफिनेटली आप लोग यह से सहीयाद जक्की को लेके जाएंगी अम लोग इस प्लेयर को लेके जाना इनकेल वाइस सावराव गवडा थोड़े से ओके-ओके रहें आई थिंग यह आपर हमें विकेट केपिंग सेक्शन से देख सकते हैं तो ट्राइ करना जाओ तो कर सकते हैं बाकी तोड़े से रिस्की रहेंगे इनके लब ऐसे जग्यान जित शाहो की बात करो तो यह ज़्यादा तो टीट्वेंटी खेले नहीं लेकिन इनके ओवराल आं 35 के वरे से 3400 से भी ज़्यादा रहन है करीव-करी 3500 रहन है तो बरुसा कर सकते हैं आपर वैसे भी लास मैच के नहीं दो वसकी गेनवाजी करवाई थी और 149 मैच के नहीं 121 विकेट भी है तो दो हमारी लिए ट्रॉम कार्ड है एक यह आपर सहीज जकी और एक यह से वगी शर्मा और दोनों को यह हम लोग यह देखे जाएंगी बागी प्रशान ठाकुरी भी लास मैच के नहीं विकेट लेस रहे थे और उन्चालिस मैच के नहीं चौपण विकेट है करीबन 17 गेवरे से 114 रहन है ठ्राइ करना जाओ तो कर सकते हो और बात करो सुनिल राउल की ज बाजी करते हुए और यहां से देखो बॉलिंग सेक्षन में बहुत सारी और रिस्क लेना चाहो तो यहां पर आप लोग वगी शर्मा और प्रशान ठाकुर को लेके जाएगा या पिर सुनिल राउल को भी ले सकते हैं सेफ जा रहे तो यह पर यह दोनों अफ्सन से दोनों में मिलेंगे आपको तो जली से जाके टेलिग्रम चनल को जोइन के लिए ना लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है और इससे आप पुमा की बात करते हैं जो कि एक मैच खेली और जित किया रही है ओपनिंग की बात करते हैं तो स्वस्तिक शमल के साथ यहापर आप था भी के ना करिबान देबासी अशोग शमल ने लाज मेंच करना ऊपनिंग गरवाया इंपणस की बात कर तो दोनों इंपनस रहें कि कपे अच्छे बल्लेबाश यह दोनों सच्पिक शमल की बात कर लिए यह वन डाउन आते हैं लेकिन लास मेंच के रहते हैं वोपन लेकिन टीट्वेंटी की बात करते हो इस से पहले इनों ने सिर्फ दो मेच के लिए जापए इनों ने निस रगए दे लेकिन लास्ट मेच के नहीं अच्छी पारी के लिए तो ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो राकेश पट्टनाइक इंपॉंटरस रहेंगे कि विद्धे ल लेकिन तीन वर्स की पूरी करवाई थी लेप्टा मोट्रोड गयन बाज है रिस्क लेना चाहो तो ले सकते हैं अर बात करें हम लोग यह से विक्रम समल की जो की 37 मैच के लिए लेकिन बैटिंग होड़ा थोड़ सा नीचे रहा था मुझे थोड़े से रिस्की लग रहा है तो मैं शाइद इनके साथ ना चाहो यह से पंकस्याना पटी भी बहुत ज्यादा रिस्की रहेंगे अप लोग चाहो तो यह पर इन दोनों में किसी एक को ट्राइक कर सकते हैं क्य जहाँ पर वो विकेट लेस रहेते हैं और फिप्टी थ्री मेच के अंदर फिफ्टी सिक्स विकेट है रिस्की लेना चाहो तो ले सकते हैं बाकि राहूल चोदरी एक इंपॉनेट विकेट डेफिनेटली लेके जाएंगे अम लोग यह पर मिननल परीदा रिस्की रहेंगे और बाग के रहेंगे आप पर निरंजन गवडा की जो की लास मेच के न दोई होस की गनबाजी करवाई राइटाम मीडियम पास गनबाज है ओररल 47 मेच के न फिप्टी टू विकेट है रिस्क लेना चाहो तो ले सकते हैं बाकि अंशुमन बेज रिस्की रहेंगे स्टार्टिंग में आपर राशल चोधरिक के साथ या आपर एस बारिक देत होस में आपर राशल चोधरिक के साथ एन गवडा देत में डालेंगे इनके अलावा बेंच से कोई भी बिलेर खेलेगा तो इनके स्ट्राट्स और अप्डेटेव गयरा टेलिग्राम में मिलेंगे तल्दी से जाके टेलिग्राम जनल को जोइन के लेना लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है अबिके लिनक से जाके टेलिग्राम चेनल को जोइन के लेना है अभी के लिए देख लिए पृप्स्री टिम को जाता है इनके लीए उप्सें बहुत जाता है तो आप लोग इनको ले सकते है बैटिंग सेक्शन में आपर पटन ही के साथ आपर A परिजा और S मुहापत्रा हमारी टीम के अंदर रहेंगे यहाँ पर आप लोग D अशुक सामंतरे को ले सकते हैं S बारत दवाज को ले सकते हैं और अल्रम्डर सेक्षन की बात करो तो यहाँ पर S समल के साथ यहाँ पर विगेश शर्मा यहाँ पर G पोड़ार और P ठाकर हमारी टीम के अंदर रहेंगे आप लोग जाओ तो P ठाकर को अठा के यहाँ से इन दोनों में से किसी एक को ले सकते लेकिन मेरा बरोसा अभी तब ठाकर के उपर जा रहा है मैं ठाकर को लेके जाओंगा अब यहाँ पर S जक्की को लेना है तो वीडियो को अच्छे से देखो सारी डिडियल्स मैंने बताई हुए और आप लोग अपने अकोडिंग चैन्ज वगेरा कर सकते हो टिम की बात करते हैं तो टिम कुछ इस तरह से रहेगी के जीप और डार कैप्टन रहेंगे और वाइस कैप्टन रहेंगे आर चोथरी इनके अलावाद चोईस मैंने सारी आपको वीडियो के अंदर दे हुए है तो किसे को कैप्टन वाइस कैप्टन करना चाहो तो वीडियो को एक बार अच्छे से देख लो बाकी वीडियो अच्छा लगे तो ये चीज़ जरूर करना है क्योंकि इसलिए हमें लोग मेहनत करते हैं बाकी आप लोग पूरा वीडियो देखते हो अच्छे से अनालिसिस करो अच्छे सी टीम बनाओ अच्छी काशे वीनिंग करके अपनी खुद की टीम बनाते रहो अच्छी काशी वीनिंग करते रहो अभी देखो इसमें क्या होता है कि मैं यहांसे जो टीम शेर करता हूँ बाए लोग आप लोग वही कॉपी करते है ऐसा जरूरी नहीं कि हर बार मेरी टीम चल जाए हो सकता है कई बार आपकी टीम मेरे से भी बहतर बन सकती है मेरा काम है यहाँ पर आपको सारे प्लेयर्स के बारे में डीटेल्स देना और मैं सारे आपर रेकोर्स वगरे देता हूँ डीटेल्स वगरे देता हूँ और इसके साथ साथ मीरा suggestion वाली team भी मैंज़े देता है मैं ऐसा नहीं बोलता कि 100% winning वाली team है आप लोग इससे लगा होगे तो नहीं आरोगे मैं ऐसा कभी नहीं बोलता लेकिन मेरा suggestion रहता है आपके उपर depend करता है कि आपको उसी team के साथ जाना या पर कुछ बढ़ला होगे राकरना है तो यह कुछ कर सकते हैं आप लोग बाकी मिलते हम लोग अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई धन्यवाद जय हिंद जय बारत